हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आप सभी को satyawati lifestyle में स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ किचन के कुछ छोटी-छोटी यूनिक सी tips, जिसे आप मुश्किल से मुश्किल काम बहुत आसानी से कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आप लोग को पसंद आएगा। तो चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहली tips है चाय पत्ती को लेकर। कई बार क्या होता है कि लूज मोशन होता है, हम लोग दवाई खाते हैं एक दिन दो दिन, लेकिन ठीक नहीं होता है। तो आज मैं लेकर आई हूँ दादी नानी के नुस्खे। दादी नानी के जो नुस्खे होते हैं बहुत काम के होते हैं। हमें क्या करना है, एक चम्मच के करीब चाय पत्ती ले लेना है। अगर आप चाय पत्ती को ऐसे खा सकते हैं तो आप ऐसे ही खा लीजिए, अगर नहीं खा पा रहे हैं तो आप क्या कीजिए, बराबर मात्रा में आपको शक्कर मिलाना है। तो यहाँ पर देखिए हम एक चम्मच चाय पत्ती लिए हैं और एक चम्मच शक्कर, इस तरीके से हमें मिला लेना। उसके बाद बिना पानी के हमें क्या करना है, आधा आधा चम्मच सुबह शाम खाना है। पानी बिल्कुल नहीं पीना है। अगर आप पानी पीना चाहते हैं तो आप 10 से 15 मिनट के बाद आप पानी पी सकते हैं। उसके बाद आप देखिएगा आपका जो लूज मोशन ठीक नहीं हो रहा, बिल्कुल अच्छे से ठीक हो जाएगा, आपका पेट अच्छे से सेट हो जाएगा। पहले के ज़माने के लोग इसी तरीके से ठीक करते थे। अगली tips है बर्तन को लेकर है। जब भी हम अंडे बनाते हैं या तो चिकन बनाते हैं या तो मछली बनाते हैं, तो जो बर्तन में हम बनाते हैं उसमें देखते होंगे इसमें स्मेल रह जाता है। चाहे हम इसे कितना भी मांज लें घिस लें, इसका स्मेल है जो जल्दी जाता नहीं है। और उसी बर्तन में जब हम दोबारा खाना बनाते हैं तो जो सब्जी हम बनाते हैं उसमें स्मेल है जो चला जाता है। और कई बार क्या होता है कि सब्जी का जो टेस्ट है वो बिल्कुल ख़राब भी हो जाता है। तो आपको क्या करना है, लेना है थोड़ा सा आटा, जो खाने वाला आटा है उसे हमें ले लेना है और इसमें बिल्कुल कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ आटे ले लेना है। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल दिए। उसके बाद हमें इस तरीके से क्या करना है, हाथ से या तो स्क्रब से आप इस तरीके से रगड़ दीजिए। तो देखिएगा जो भी चिकन का हो या तो मछली का या तो अंडे का, जो भी इसमें गंध है वो बिल्कुल अच्छे से निकल जाएगा। ये काफ़ी यूजफुल आइडिया है, इसे आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आप लोग को काफ़ी पसंद आएगा। अगली tips है इस तरीके के वाटर बोतल को लेकर है। तो ज़्यादातर हम इस तरीके के वाटर बोतल जो होते हैं इसमें बच्चे को हम पानी देते हैं या तो हम घर में रखते हैं, लेकिन ज़्यादा दिन हम इसे यूज करते हैं तो देखते हैं इसका जो अंदर की साइड है इसमें पिलापन सा आ जाता है और एक स्मेल देने लगता है। तो इसको क्लीन करने के लिए आपको क्या करना है, लेना है इस तरीके से कार्डबोर्ड। कार्डबोर्ड थोड़ा सा हार्ड वाला लीजिएगा और इस तरीके से हमें छोटा-छोटा टुकड़ा कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा इस तरीके से कर लिए। उसके बाद हमें क्या करना है, इस तरीके से हमें बोतल में डाल देना है, क्योंकि देखिए बोतल का जो मुंह होता है छोटा होता है, इसके वजह से इसके अंदर कोई ब्रश नहीं जाता है, तो इसको क्लीन करने में काफ़ी ज़्यादा हम लोग को दिक्कत होता है। तो हमें कार्डबोर्ड डाल देना है। अगर आपके बोतल में ज़्यादा सा पिलापन आ गया तो आप इसमें थोड़ा सा कोलगेट डाल दीजिएगा। उसके बाद हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है।
उसके बाद हमें इस तरीके से क्या करना है, सेक करना है। करीब हमें दो से तीन मिनट के लिए इसी तरीके से सेक करना है। तो जो कार्डबोर्ड होता है काफ़ी हार्ड होता है, वो जल्दी मुलायम नहीं होता है। इसके वजह से क्या होता है, इसका जो भी पीलापन है इसके अंदर वो अच्छे से क्लीन कर देता है। दूसरी बात क्या है, कार्डबोर्ड जो होता है वो पेपर का बना हुआ होता है, कागज़ का होता है। इसके वजह से क्या होता है, स्मेल है जो बिल्कुल अच्छे से ये ख़त्म कर देता है। तो इस तरीके से आप इसका स्मेल या तो इसमें पीलापन है जो भी आप इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं। ये काफ़ी यूजफुल आइडिया, इसे ट्राई करके देखिएगा, आप लोग को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। अगली टिप्स है कप को लेकर है। जब भी हम मार्केट से न्यू कप लेकर आते हैं तो कई बार क्या होता है, कप है जो बहुत जल्दी फूट जाते हैं, क्योंकि हम लोग को पता ही नहीं होता है कि कौन से कप में मजबूती है कौन से कप में नहीं। तो आप लाने के बाद आप क्या कीजिए, इस तरीके से आप कप को बजा कर देखिए। अगर कप टन टन सी आवाज़ आ रही है तो आप समझ जाइए कि इस कप में मजबूती बिल्कुल नहीं है। तो आप इसका मजबूती आप घर में बहुत आसानी से ला सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, लेना है एक बर्तन में पानी और इस तरीके से हमें सारे कप को डाल देना है। कप है जो बिल्कुल डूबा हुआ होना चाहिए। उसके बाद इसको आप क्या कीजिए, तीन से चार घंटे के लिए इसी तरीके से हमें पानी में डूबे हुए हमें छोड़ देना है। तीन से चार घंटे हो गए हैं, उसके बाद देखिए हम इसे निकाल लेते हैं। निकालने के बाद हमें फिर से इसे चेक करना है। हमें क्या करना है, फिर से इसी तरीके से हमें क्या करना है, बजा कर देखना है। तो देखिएगा जो भी इसमें टन टन सी आवाज़ आ रही थी वो बिल्कुल ये ख़त्म हो जाएगा, एक भारी सा इससे आवाज़ आएगा। तो अगर इस तरीके से जब भारी भारी सा आवाज़ आ रहा है तो आप समझ जाइए कि कप में मजबूती फिर से आ गया है। तो आप इस तरीके से कप में मजबूती को ला सकते हैं। अगली टिप्स है आलू को लेकर है। जब भी हम मार्केट से आलू लाते हैं तो कई बार क्या होते हैं, आलू है जो मीठे निकल जाते हैं और मीठे आलू के सब्जी कोई भी खाना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि हम लोग को पता नहीं होता है कि कौन से आलू मीठे हैं और कौन से आलू नहीं हैं। हम लोग को जो भी सीधा मार्केट में मिलता है हम सीधा लेकर चले आते हैं। तो आप इसको बहुत आसानी से पता कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना है, लेना है आलू। तो यहाँ पे देखिए हम दो आलू लिए हैं। तो मेरे हाथ में यहाँ पे देखिए दो आलू हैं, एक बिल्कुल रूखा है और दूसरा बिल्कुल चिकना है। तो यहाँ पे देखिए ये आलू जो बिल्कुल रूखा है, तो इस तरीके से आप देखिएगा बिल्कुल आलू ये रूखा रूखा जो है ये आलू बिल्कुल मीठे नहीं रहेंगे। और जो आलू ये देखिए बिल्कुल ये चिकने हैं या तो फिर इस तरीके से आलू सिकुड़ जाते हैं, वो आलू भी बिल्कुल मीठे होते हैं। दूसरा तरीका क्या है कि जो आलू बिल्कुल साफ़ रहता है वो मीठा रहता है और जो आलू थोड़ा सा मलिन रहता है वो मीठे नहीं होते हैं। तो आप इस तरीके से आप दोनों तरीके से पता कर सकते हैं। अगली टिप्स है बर्तन को लेकर है। जब भी हम बर्तन को धोकर इस तरीके से रखते हैं, ये बर्तन सूखने के बाद देखते हैं इस तरीके से क्या है, बर्तन में जो निशान रहता है। ख़ास करके जब हम साबुन से बर्तन धोते हैं तो ऐसा दिक्कत ज़्यादा होता है। कई बार क्या होता है, बर्तन में भी साबुन लगे रह जाता है, क्योंकि हम लोग को पता नहीं चलता इसके वजह से। तो आज मैं एक छोटा सा ट्रिक बताऊंगी जिससे ये प्रॉब्लम कभी भी नहीं होगा।
तो हम जब भी बर्तन को मांजते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, पहले बर्तन को इस तरीके से मांजते जाते हैं और बर्तन को रख देते हैं। तो देखिए गर्मी के मौसम है, इससे क्या होता है, बर्तन है जो सूख जाते हैं और हम लोग क्या करते हैं, मांजते हैं और सीधा इस तरीके से क्या करते हैं, बर्तन को धोकर और इस तरीके से सीधा रख देते हैं। इससे क्या होते हैं, ये सूख गए, इसके वजह से अच्छे से साफ़ नहीं होता है और साबुन से जब हम धोते हैं तो ख़ास करके ये दिक्कत ज़्यादा होता है। तो आप जब भी बर्तन धोएं तो आप क्या कीजिए, पहले आप मांज लीजिए, उसके बाद आप धोने के समय आप क्या कीजिए, एक सॉक्स ले लीजिए, नया या पुराना। अगर पुराना ले रहे हैं तो आप क्या कीजिए, अच्छे से पहले धो लीजिए, उसके बाद हमें हाथ में पहन लेना है और इस तरीके से क्या करना है, हमें सॉक्स पहन कर इस तरीके से जब हाथ से हम इस तरीके से रगड़ेंगे तो जो भी इसमें साबुन लगा हुआ रहेगा वो बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाता है। या तो दूसरा तरीका आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से आप सॉक्स को ले लीजिए और बिना पहने भी आप इस तरीके से सॉक्स से रगड़िए, या तो आप पोलोथीन से भी रगड़ सकते हैं, लेकिन पोलोथीन से क्या होता है ना, अच्छे से साफ़ नहीं होता है। तो आप कोशिश करें कि आप इस तरीके से सॉक्स ले लीजिए या तो कोई कपड़े से भी आप इस तरीके से धोइएगा तो बिल्कुल इसमें है जो दाग बिल्कुल नहीं रहेगा।
अगले टिप्स है प्याज को लेकर। तो यहाँ पे देखिए हमने दो प्याज लिए हैं। अगर आपके पास वाइट वाला प्याज है तो ले लीजिए, नहीं है तो आपके पास जो प्याज है आप उसे ले लीजिए। हमें क्या करना है, प्याज को इस तरीके से पहले छील लेना है। इसका जो मोटा वाला हिस्सा है ऊपर वाला, हमें क्या करना है, इस तरीके से क्या करना है, निकाल लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमें पाँच छः इसी तरीके से निकाल लेना है। हमारे घर में देखिए छिपकली जो आते हैं वो क्या आते हैं, खाने के लोभ से ज़्यादातर किचन में रहते हैं और कई बार क्या होता है, खाने में भी चले जाते हैं। तो हमें क्या करना है, इस तरीके से हमें प्याज के ले लेना है छिलके, ऊपर वाला जो मोटा वाला होता है, और इस तरीके से हमें क्या करना है, धागे में डाल देना है। और इसी तरीके से हमें आप पाँच छः बना लेना है। जहाँ से छिपकली आते हैं, खास करके देखिए छिपकली जो है खिड़की के पास से आते हैं, तो हमें क्या करना है, खिड़की में इस तरीके से टांग देना है। या तो आप किचन में भी आप इस तरीके से बनाकर दो तीन जगह पर रख दीजिएगा, तो देखिएगा जो भी छिपकली आ रहे हैं वो बिल्कुल आना बंद हो जाएगा। ये काफ़ी कारगर उपाय है, इसे आप ज़रूर करके देखिएगा। तो आज मैं वीडियो को यहीं पे एंड कर रही हूँ। मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।